Bharat ने हुकूमत पाकिस्तान का सरकारी ट्विटर अकाउंट बंद कर दिया है। भारतीय खबरसां इदारे के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान का सरकारी ट्विटर अकाउंट पहली बार नहीं बंद किया गया।
इससे पहले भी भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तान का सरकारी ट्विटर अकाउंट बंद किया।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Welcome to Aftermorning News channel. Micro blogging site Twitter और टेस्ला कार कंपनी के मालिक उद्योगपति Elon Musk हमेशा खबरों में बने रहते हैं। ताज़ा खबर यह है कि Elon Musk ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्विटर पर फॉलो करना शुरू कर दिया है। अब मस्क द्वारा ट्विटर पर PM Modi को फॉलो करने पर सोशल मीडिया यूजर के मज़ेदार रिएक्शन आने शुरू हो गया है। PM Modi Twitter पर सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले नेताओं में से एक है। ट्विटर पर उन्हें 87.7 मिलियन से ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं और इस लिस्ट में ट्विटर के मालिक Elon Musk का नाम भी जुड़ गया है। Elon Musk ने जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्विटर पर फॉलो करना शुरू किया है, यूजर अपने अपने तरीके से तरह तरह के अनुमान लगा रहे हैं। कुछ यूजर का मानना है कि मस्क भारत में जल्द ही नई फैक्ट्री खोल सकता है। वहीं कुछ यूजर ने कमेंट करके ये जानना चाहा है कि क्या टेस्ला भारत आ रही है। भारत ने टेस्ला के सामने ये शर्त रख दी कि अगर वो भारत में अपनी गाड़ियां बनाएगी तभी उसे भारत में गाड़ियों का बेचने की अनुमति मिलेगी। ऐसे में बीच में ऐसी चर्चा था कि टेस्ला भारत की बजाय चीन में अपनी कार मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्थापित कर सकती है, लेकिन अब जब टेस्ला के मालिक Elon Musk ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्विटर पर फॉलो करना शुरू कर दिया है, तो ऐसे अनुमान लगाया जा रहा है कि ऐसी संभव है कि दोनों के बीच कोई सहमति बनी हो और अब शायद टेस्ला की कार भारत आ सकती है।
देखिए, सबसे ज़्यादा हम अगर यूएन के मेंबर्स देखें वो इंडिया से बिलोंग करते हैं। और दूसरी बात, इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है वो हमारी तरह भेड़ बकरियां नहीं निकालता है, वो बेसिकली स्टूडेंट्स ही निकालता है और ऐसे स्टूडेंट्स निकालते हैं जो प्रोफेशनल होते हैं। और उनका जो अभी जहाँ पे वो सोलर सिस्टम देखें, उसने कितने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स स्टार्ट किए, तो इनसे हम उनका एजुकेशन सिस्टम के बारे में जान सकते हैं कितना बेस्ट सिस्टम है उनका, वो पाकिस्तान की तरह है ही नहीं। और इसलिए वो उनके ज़्यादा मेंबर्स भी यूएन में हैं। और ये ट्विटर का रिसेंटली सीईओ भी इंडिया से बिलोंग करता है, इसी वजह से जो न्यू सीईओ था ट्विटर का इंडिया से जो बिलोंग करता है, उसे इस वजह से प्रेफर किया गया क्योंकि उसका काबिल था, जो सीईओ के लायक था, इसी वजह से उसे प्रेफर किया गया।
इंडिया आजकल जो है ना वो एक टेक्नोलॉजिकल हब है। गुजरात में एक टेक्नोलॉजिकल सेंटर बना है और अभी वो लोग आईफोन अपने जनरेट कर रहे हैं। तो वजह ये है कि वो एक्सपर्टीज़ है। तो फॉरेन कंट्री में तो ये नहीं देखते कि यही अमेरिकन है या एशियन है, वो देखते हैं कि इसमें कितनी एक्सपर्टीज़ है। तो इंडियन में एक्सपर्टीज़ ज़्यादा है, वो टेक्नोलॉजी को ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, उनका एक्सपर्टीज़ वहाँ पे ज़्यादा है, तो इस बेस पर इनको वो फेवर दे रहे हैं। पाकिस्तान में जो अहमियत है एजुकेशन की अहमियत नहीं है, हमारी जो मफादात है या हमारी जो इंटरेस्ट है वो एजुकेशन की नहीं। आप बजट में देखिए कि हम बजट के लिए एजुकेशन के लिए हम कितनी बजट एलोकेट करते हैं। आप इंडिया में देखिए कि उसमें बजट एलोकेशन कितनी हो रही है फॉर एजुकेशन। तो पाकिस्तान में जो IT sector है उसको इस तरह स्कोप नहीं दिया, इसको इस तरह अहमियत नहीं दी जा रही जिस तरह बाकी मुल्कों में।
क्योंकि जो इंटरनेट रेगुलेशन है उसमें बहुत सारे ग्रे एरियाज इन्वॉल्व होते हैं, उसमें कोई ब्लैक एंड वाइट नहीं होता, क्योंकि एक स्टेट का या एक मुल्क की तो वो बात है नहीं, वो पूरी दुनिया के इंटरनेट की बात है।
दो तीन मोटी मोटी चीज़ें मैं यहाँ पे बता दूँ। एक चीज़ है जिसको हम इंटरनेट गवर्नेंस कहते हैं। ये एक सब्जेक्ट है जिस पे पूरी दुनिया में बहस, यूएन के इदारे भी इस पे बहस कर रहे हैं कि इंटरनेट को रेगुलेट किस तरह किया जाए। अब हो इस वक्त ये रहा है कि फेसबुक और ट्विटर जैसी कंपनीज़ के, जो कि अब बहुत बड़ी बन गई हैं, लेकिन जब वो शुरू हुए थे तो बहुत छोटे से थे, तो उस वक्त शायद उन्होंने नहीं सोचा था कि वो जियो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो जाएंगे।
जी।
उनकी लोकल लीगल लाइबिलिटी है इंडिया में, क्योंकि इंडिया में वो रजिस्टर्ड हैं एज लोकल बिजनेसेस, क्योंकि वो वहाँ पे ऑपरेट कर रहे हैं। फेसबुक फॉर इंस्टेंस अहमदाबाद में रजिस्टर्ड है, ट्विटर जो है वो भी वहाँ पे, तो वहाँ के जो लोकल कवानीन है वो उन पर लागू होते हैं। अब मसला ये है क्योंकि इंडिया बहुत बड़ी ऑब्वियसली इकोनॉमी है, हम पिछली दफ़ा भी यही बात कर रहे थे कि जो सिलिकॉन वैली है वहाँ पे प्रॉफिट मैटर करते हैं, वो पाकिस्तान में अभी तक ना उनको जगह दी गई है और ना उनका इंटरेस्ट बनाया गया, ना उनका स्टेक बनाया गया।
जी।
कि हालात अब यहाँ तक पहुँच गए हैं कि ट्विटर ने पाकिस्तान गवर्नमेंट का जो ट्विटर अकाउंट है उसको ब्लॉक कर दिया है इंडिया में, कि इंडिया में पाकिस्तान गवर्नमेंट का ट्विटर अकाउंट व्यू नहीं किया जा सकता। कि ये ऐसे ही नहीं बंद किया, बल्कि लीगल डिमांड थी जिस पर ये बंद किया गया है। तो यानी दूसरे कंट्रीज़ में ये अकाउंट जो है ये व्यू किया जा सकता है, लेकिन इंडिया में ये व्यू नहीं किया जा सकता। अब इसके लिए डिमांड इंडिया ने की है कि इसको ब्लॉक करें, हमारे उस पर ना आने दें, या पाकिस्तान ने कहा है कि हमारा ट्विटर अकाउंट वहाँ पर ना देखा जा सके। भाई बड़ी हिलेरियस सिचुएशन है ये, मैं आपको बता रही हूँ। ये जिसकी तरफ से भी डिमांड की गई है बहुत ही अनोखी और अजीबो गरीब डिमांड है, लीगल नोटिस। अच्छा, अब फिर मैंने कहा कि ये इंडिया की तरफ से वो या पाकिस्तान की तरफ से, ये क्योंकि इसमें इस वो नहीं है, एक्सप्लेनेशन नहीं है। दो तीन जगहों में मैंने देखा, कहीं पर भी मुझे ये पता नहीं चल रहा। लेकिन इसके ऊपर ये है कि जब मैंने वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, अपनी गवर्नमेंट जो हुकूमत है उसके मैं अकाउंट पर गई हूँ, तो उसके 3 मिलियन के करीब हैं वो फॉलोअर्स। यानी ऐसा नहीं है कि कोई फेक बना हुआ और जिस बिना पर जो है वो नोटिस दिया गया और कहा हो गया कि अच्छा। फिर मैंने देखा कि क्या इसके ऊपर कोई ख़बरें ऐसी आ रही हैं, तो जहाँ तक मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करके देख पाई हूँ तो उसमें जो ख़बरें हैं वो तो सारी ऐसी हैं जिसमें जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हैं उनकी जो डेली बेसिस पे जो भी उनकी ब्रीफिंग्स होती हैं, यानी जो भी उनकी एक्टिविटीज़ होती हैं उसके ऊपर वो हो रही होती है, उनकी स्पीचेज़ और वो कहाँ जा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, वो जो ट्वीट्स एक होती हैं हुकूमती वो हैं। मुझे कोई ऐसी ट्वीट, जहाँ तक मैंने आपको कहा मैंने स्क्रॉल किया, मुझे कोई ऐसी ट्वीट नज़र नहीं आई कि जिसकी बिना पर इंडिया कहे कि ये देखो हमारे खिलाफ ये लिखा है तो इसको बंद कर दो हमारे इधर, या फिर ये कि हम नहीं चाहते, पाकिस्तान नहीं चाहता कि हमारी खबर जो इंडिया में जाए। क्यों देख रहे हैं वो हमारी खबरें? बिला वजह देखे जा रहे हैं, फ्री में, मुफ्त में देखे जा।